स्टेटस को और बेटर करने के लिए, आपकी प्लानिंग को, आपके रिस्क मैनेजमेंट को इम्प्रूव करने के लिए। और इस चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, चैनल ये आपका ही है। और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, कमेंट भी करिएगा, मुझे पता चले कि आपके मन में क्या आ रहा है। तो आज का ये वीडियो है एसेट्स और लायबिलिटी के ऊपर। कुछ भी फाइनेंशियल प्लानिंग अगर हमें करनी हो तो हमें ये तो पता होना चाहिए ना, एसेट क्या है हमारे, लायबिलिटी क्या है हमारी। But before going ahead, asset कहते किसे हैं? वैसे तो बोला जाए तो these are the item possessed by a business और individual that will provide it benefits in future, यानी ऐसी चीजें जो आपको लाइफ में आगे चल के बेनिफिट प्रोवाइड करे, फायदा दे, हिंदी में बोले तो। Assets are what a business owns, यानी what are what are resources you own, ये एसेट है। कई चीजें हमें लगता है हमारे पास एसेट है लेकिन वो एसेट नहीं होती। जनरली एक एसेट की हम बात करते हैं तो हमें लगता है कि हमारे पास जो जो चीजें हैं वो एसेट है हमारी, कार हमारी एसेट है। नहीं जी, एसेट नहीं है वो, वो आपकी लायबिलिटी है। कार आप रखते हो तो इंश्योरेंस आपको साल में पे करना पड़ेगा, पेट्रोल डलाना पड़ेगा, तो आप बोलोगे यार चलते हैं तो पेट्रोल तो लगेगा ही, खर्चा तो लगेगा, ठीक है। वो अगर आप कार नहीं होता तो भी आप हायर करके जाते तो भी आप खर्चा करते। कार आप शोरूम से लेके आए, बीस लाख की कार आपने खरीदी, शोरूम से बाहर निकलते ही आप उसे अट्ठारह लाख से ज्यादा नहीं बेच सकते हो। भी तब जब आपकी किस्मत अच्छी है तो एटीन का बिकेगा, नहीं तो सोलह से ज्यादा नहीं बिकता। वो आपके एसेट नहीं है। कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज जो आप पहले से बड़ी अप्रिसिएटेड है और आपने उस पर हाथ डाल दी और पता चल रहा है कि आपने बैंक का लोन ले रखा है, चार पांच साल आपने लोन पे किया और फिर देखा तो पता चला जो मूलधन है उसका, you know actual the amount you you know जो आपने बैंक से ली वो उतना ही पड़ा हुआ, उसमें दो चार लाख की कमी आई, जबकि आपने एक करोड़ के आसपास का ई एम आई पे कर दिया और वो अप्रिसिएट नहीं कर रहा है, तो वो भी एक तरह से लायबिलिटी ही है, एसेट नहीं है। अब बात कर लेते हैं लायबिलिटी क्या है, फिर उसके बाद दोनों को कंपेयर करेंगे, फिर आपके लिए सजेशन क्या होगा उस पर बात की जाएगी। लायबिलिटी है the items that are obligations for a business और इंडिविजुअल, यानी आपके ऊपर वो भार है, आप उधार हैं, आप आपको हर महीने कुछ पे करना है किसी को, आपको ईयर एंडिंग तक वो चुकाना है, वो लायबिलिटीज है। Liabilities can be contrasted with asset. Liability refer to things that you owe और have borrowed, वो लायबिलिटी है। अब एसेट्स और लायबिलिटी को थोड़ा कंपेयर कर लेते हैं और क्लियर हो जाएगा, because ये before going for any financial planning you must know clearly what are assets, what are liabilities, क्योंकि इसके बिना तो आप कुछ कर ही नहीं सकते हैं।
बहुत कंफ्यूजन होता है, मैं अपनी लाइफ personal एक्सपीरियंस से बता रहा हूं। मैंने Finance में डिग्री ली है, मैं personal अपने अपने लाइफ लाइफ सबसे बड़ा you know आपको पता है टीचर होता है। तो एसेट्स आइटम्स हो सकते हैं, जो आर्टिकल्स हो सकते हैं आपके, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी हो सकती है आपकी, और इंटेंजिबल चीजें भी हो जाती है। जैसे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जो है इंटेंजिबल है, टेंजिबल जो चीजें आप छू सकते हो। लायबिलिटीज होती हैं डेट्स यानी कर्जे आपके जो आप दूसरे पार्टी को आपको देना है। एसेट्स आप ओन ओन करते हो। और लायबिलिटी क्या होती है? Can be used to purchase assets. आपने कुछ कर्जा ले लिया और आपने एसेट खरीदने के लिए ले लिया, वो आपकी कर्जा आपकी लायबिलिटी बन गई। एसेट्स क्या करता है? आपके लिए रेवेन्यू जनरेट करता है, generate revenues for the business. और लायबिलिटी क्या करती है? May help business finance business operation. Liability आपकी कई कई बार Finance बिजनेस ऑपरेशन को हेल्प करती है। जैसे मैंने एक ओडी अकाउंट खुलवा ली, एक लिमिट बनवा ली, तो वो मेरी लायबिलिटी तो हो गई, लेकिन वो मुझे बिजनेस को हेल्प करने में, ऑपरेट करने में, कैपेक्स और ऑपेक्स जनरेट करने में आ, मैं मुझे मैं खर्चा कर रहा हूं उसको, तो वो कई कई बार लायबिलिटी भी जरूरी होती है। तो आपको डेफिनेशन जानना बहुत जरूरी है। एसेट्स के बारे में का बात करें तो provide long term benefits to the business, और उसके बाद लायबिलिटी की बात करें, they are then expenses for the business, ये एक्सपेंशन होती है बिजनेस की। Tangible and non tangible assets क्या होते हैं, tangible and non tangible liabilities क्या होती है। टेंजिबल एसेट्स में आते हैं या नॉन टेंजिबल में, आप देखना अपने आप, मैं इसमें बताता रहूंगा क्या टेंजिबल है क्या नॉन टेंजिबल है। कैश टेंजिबल है, आपके पास गिन सकते हैं, छू सकते हैं। बिल्डिंग टेंजिबल्स है, computer, furniture, investment, cash, equipment, account resources, machineries, inventories, vehicle. Vehicle भी कई कई बार हमारे लिए एसेट का काम करती हैं। अगर हमारे पास मान लीजिए एक ट्रांसपोर्टेशन के लिए हमें व्हीकल यूज करना है और वो उससे हम पैसे जनरेट कर रहे हैं। मान लो एक एक बंदा है जो अपने यहाँ ट्रांसपोर्ट सर्विस चलाता है, जो बच्चों को सुबह स्कूल लेके जाता है, तो उसके लिए उसकी व्हीकल, उसका वैन एक एसेट है, क्योंकि उससे वो पैसा बनाता है। आपकी कार एसेट नहीं है, आपकी कार आप पे लायबिलिटी है। हो सकता है आप उसे एक प्राइमरी कार को मान सकते हैं कि मेरा एसेट है क्योंकि मैं उसे ट्रैवल करता हूं और जब ट्रैवल करूंगा तभी तो पैसे बनाऊंगा, तो आप कह सकते हैं। मतलब बहुत क्लियर आपको एक अंडरस्टैंडिंग चाहिए पूरे बिजनेस को ऑपरेट करने के लिए, आप कितने एसेट्स ओन करते हो, कितनी लायबिलिटी ओन करते हो। लायबिलिटी में आप बात कर सकते हैं लोन्स है आपकी, टैक्स पेबल है आपका, टैक्स पेबल भी आपकी लायबिलिटी है, क्रेडिट कार्ड आपकी लायबिलिटी है, यूटिलिटीज पेबल आपकी लायबिलिटीज है, डिविडेंड पेबल आपकी लायबिलिटी अगर आप बड़ी कंपनी में काम चला रहे हैं तो तो लायबिलिटीज भी आपको जानना जरूरी है। और लायबिलिटी और एसेट्स को आपको लेके चलना पड़ेगा। लायबिलिटीज से चीजें आप खिसका के एसेट्स की तरफ लेके आइए, डेफिनेटली आप ग्रो करेंगे। अब आ जाते हैं एसेट्स वर्सेस लायबिलिटी के कुछ और डेफिनेशंस। पर्पस क्या होता है? Assets help in generating revenue.
Assets they are they are basically helping you in generating revenues. Liability क्या होती है? Financial obligations that a company borrowed और have to pay. Financial obligation होती है जो कंपनी बोरो करती है और उसे पे करना होता है। तो पर्पस क्या होता है? Purpose help in generating revenue asset का होता है। और ऑब्लिगेशंस क्या, यानी लायबिलिटी क्या होती है? Financial obligation that a company need to और individual need to pay. Type क्या होते हैं? फिक्स एसेट और करंट एसेट्स होते हैं। और लायबिलिटी में टाइप्स क्या होती हैं? करंट लायबिलिटी और फ्यूचर लायबिलिटीज होती हैं। करंट लायबिलिटीज और फ्यूचर लायबिलिटीज होती हैं। एग्जाम्पल ले लेते हैं। एसेट्स में मशीनरी, लैंड, गुडविल। गुडविल भी आपका एक एसेट है। आप कई बार कंपनी एक्विजिशन में जाइए, आपकी गुडविल के आपको पैसे मिलते हैं, वो भी आपका एसेट है। अकाउंट रिसीवेबल कि कितने पैसे आपके आने हैं। आप एक बिजनेस रन कर रहे हैं, आपके आपके जो मार्केट में वेंडर्स हैं उन उनसे आपको पैसे आने वाले हैं, तो वो आपकी आपके एसेट हो गए। और उसके बाद एग्जाम्पल हम बात करते हैं लायबिलिटी की, तो account payable, loan, tax payable, ये आपकी लायबिलिटी बन जाती है। डेप्रिसिएशन कैसे होता है दोनों में? डेप्रिसिएशन की बात कर लेते हैं। Fixed assets are subject to depreciation. Fixed assets are subject to depreciation. अब सोचोगे यार टेंजिबल यानी फिक्स्ड एसेट जो आपके हैं वो gold है, वो क्या है? gold आपका जो एसेट है वो डेप्रिसिएबल है? नहीं जी, gold एप्रिसिएबल है। तो कुछ एग्जाम्पल को छोड़ दिया जाए तो मैक्सिमम एसेट जो होते हैं वो डेप्रिसिएबल होते हैं। अब बात करते हैं लायबिलिटीज। लायबिलिटीज और नॉन डेप्रिसिएबल्स। कुछ कह सकते हो आप, इंटरेस्ट बढ़ता गया, इंटरेस्ट रेट आपने फ्लोटिंग इंटरेस्ट रेट ले लिया है और आगे बढ़ता गया तो वो आप कह सकते हैं वहां पे बढ़ जाएगा। कैलकुलेशन कैसे करते हैं? एसेट्स को हम कहते हैं liabilities plus owners equity. Assets जो होती है आपकी वो लायबिलिटीज प्लस ओनर इक्विटी को मिला के बनती है। और लायबिलिटी क्या हो गई? Total asset minus owners owners equity. Cash flow क्या है? कैश फ्लो के आगे अगर हम देखें, एसेट्स कैश फ्लो कौन कराता है ये देखते हैं। Assets result into inflow of cash. Assets आपके इनफ्लो ऑफ कैश को बढ़ाता है एंड इंक्रीज कैश बैलेंस, आपके कैश बैलेंस को बढ़ाता है। लायबिलिटी क्या कहती है? Liabilities results outflow of cash and decrease cash balance, आपके कैश बैलेंस को लायबिलिटीज कम करता है। तो मुझे लगता है ये वीडियो में आपने पूरे एसेट और लायबिलिटीज को समझ लिया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल, और इस चैनल पे बहुत सारे ऐसे वीडियोस आपको मिलते रहेंगे। Thank you.